Hi hello all, welcome to Heights, ऊंचाइयों पे आपका स्वागत है। मैं Neeraj Kumar, BPRO, government of Bihar, आप सभी का स्वागत करता हूं इस नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि कैसे आप इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट को प्रिपेयर कर सकते हैं प्री और मेंस के लिए, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो। ये मेरे आजमाए हुए तरीके हैं, इसीलिए हंड्रेड परसेंट काम करते हैं। मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस सब्जेक्ट का प्री में कंपैरेटिवली वेटेज थोड़ा कम है। प्री में जो भी क्वेश्चंस आते हैं इकोनॉमिक्स से, वो मोस्टली करंट अफेयर्स से रिलेटेड रहते हैं, इसलिए आप करंट अफेयर्स में जो भी ECONOMY में चल रहा हो उसे एक अलग जगह पे नोट डाउन कीजिए। प्री और मेंस दोनों अटेम्प्ट करने से पहले बजट और इकोनॉमिक सर्वे बोथ इंडिया और बिहार का थरो आपको होना चाहिए। दोनों के अलग से क्रिस्प नोट्स बनाइए और दोनों को रिवाइज़ कीजिए। मेंस में अगर आप ECONOMY से कोई भी डेटा कोट कर रहे हो तो ट्राई कीजिए उसको एक कंपैरेटिव डेटा के रूप में प्रेजेंट करने का। सपोज that अगर आपको दिखाना है कि इंडियन गवर्नमेंट का के बजट में हेल्थ सेक्टर के लिए कितना एलोकेशन होता है, तो उसको कंपैरेटिव दिखाइए कि 1920 में इतना था, 2021 में इतना है। एब्सोल्युटली ऐसे मत रेफर कीजिए कि 2021 में इतना परसेंट था। और हाँ, जब आप बजट और इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हो तो वैसे डेटा को ही कॉपी कीजिए जिसे आप सही में एग्जामिनेशन में यूज़ कर पाएँ। ऐसे आपको हज़ारों लाखों डेटा मिलेंगे जिसका यूज़ आप कभी नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी आप उसको अपने नोट्स में लिख रहे होंगे। ये तभी होगा जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखेंगे मेंस के, आपको पता चलेगा कि मुझे किस टॉपिक का या किस सब्जेक्ट से रिलेटेड डेटा चाहिए, बोथ इंडिया का और बिहार का। सोर्सेज की बात करें तो आप इकोनॉमिक्स का बेसिक इस लूसेंट की बुक से बनाएं। इसमें डेफिनेशंस दिए हुए हैं, टर्म्स एक्सप्लेन किए हुए हैं। अगर आपको वो टर्म्स समझ में नहीं आते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मृणाल सर की यूट्यूब चैनल के वीडियोस आप प्रेफर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ वर्ड ऑफ कॉशन ये है कि ज़्यादा डेप्थ में ना जाएं। उनके चैनल पे बहुत सारा कंटेंट है और बहुत डेप्थ में है, उतनी डेप्थ की ज़रूरत है नहीं। बस बेसिक आपका क्लियर हो जाए उतना ही अपने आप को लिमिटेड रखिए। नेक्स्ट, आप इंडिया और बिहार दोनों के इकोनॉमिक सर्वे और बजट को प्रिपेयर करें। मैं आपको यहाँ सजेस्ट करूँगा कि आप दोनों के इकोनॉमिक सर्वे को पढ़ें। बिहार के इकोनॉमिक सर्वे को तो मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि उसमें आपको क्लियरली चैप्टर वाइज सेगमेंटेड आपको दिया हुआ है कि किस सेक्टर में क्या है, क्या पोजीशन है, क्या डेटा है, क्या इन्वेस्टमेंट है और क्या आउटपुट है। ये आपको क्लियर इंसाइट देगा। और मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूँगा कि बिहार का इकोनॉमिक सर्वे ज़रूर पढ़ें। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, आपकी तैयारी पूरी तब तक नहीं होगी जब तक आप प्रीवियस ईयर पेपर को देख ना रहे हो और उसे सॉल्व ना कर रहे हो। इसलिए उस पर भी नज़र बनाए रखिए, वो आपको एक क्लियर कट बाउंड्री डिटरमाइन करने में हेल्प करेगा कि आपको अपनी तैयारी किस क्षेत्र तक लिमिटेड रखनी है। तो ये था इकोनॉमिक सब्जेक्ट का प्रिपरेशन करने की टेक्निक, मिनिमम इनपुट और मैक्सिमम आउटपुट वाले फॉर्मूले के साथ। मिलते हैं और भी सब्जेक्ट की प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी को लेकर जल्द ही। Till then, thank you and stay tuned.